वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर होने वाला है। आज हम कंप्लीट वायरिंग के बारे में हम समझने वाले हैं कि इसकी वायरिंग कैसे की जाती है split ac की, है ना। ये नॉर्मल एसी है, फोर वे रिवर्सिंग वाल्व इसमें नहीं लगा है। नॉर्मल एसी की पहचान देखिए ना, इसमें फोर वे रिवर्सिंग वाल्व कहीं भी नहीं लगा है, यानी कि ये हीट कूल यूनिट नहीं है, ये ये सिर्फ कूलिंग यूनिट है। अगर हीट कूल यूनिट होता तो यहाँ पर फोर वे रिवर्सिंग वाल्व लगा होता, लेकिन ये यहाँ पर फोर वे रिवर्सिंग वाल्व कहीं भी नहीं लगा है। ये सक्शन सीधा ये, ये देखिए यहाँ से ना सक्शन लाइन आ रहा है ये, और यहाँ से यहाँ जा रहा है और ये रिसीवर में जुड़ा है सक्शन लाइन, और डिस्चार्ज लाइन यहाँ से निकल रहा है और जाके सीधा कंडेंसर में जुड़ा है। यहाँ पर फोर वे रिवर्सिंग वाल्व नहीं लगा है कहीं भी, अगर लगा होता तो यहीं पर लगा होता, नहीं लगा। ये नॉर्मल एसी है, यानी कि ये सिर्फ कूल यूनिट है। तो इसकी वायरिंग कैसे की जाती है इसको भी समझ लीजिए। तो इसकी वायरिंग यहाँ पर चार वायर नहीं आएगा, सिर्फ दो ही वायर आएगा। नॉर्मल एसी में सिर्फ दो ही वायर आते हैं। ये इंडोर से दो वायर आ रहा है, वो यहाँ पर आकर के जुड़ता है, ठीक। एक न्यूट्रल कहीं से भी लेके आते हैं, इंडोर में एक न्यूट्रल देते हैं, एक न्यूट्रल यहाँ पर कहीं से भी ज्वाइंट करके न्यूट्रल कहीं से भी दे सकते हैं। और ये एक लाइन सप्लाई, लाइन सप्लाई कहाँ से आता है? पीसीबी में जो रिले लगा होता है ना, कमांड लाइन जो कहते हैं, वो ये कमांड लाइन है, एक कमांड लाइन है, एक न्यूट्रल है ये। तो इसका वायरिंग समझ लीजिए, ये एक कमांड लाइन एक न्यूट्रल है, ये यहाँ पे आ रहा है आउटडोर में, यहाँ पर ज्वाइंट होता है। और इंडोर में ये इंडोर टू आउटडोर इसका सप्लाई दी जाती है। तो इंडोर को पहले न्यूट्रल फेस दिया जाता है, उसके बाद इंडोर ऑन होता है, पीसीबी वर्क करता है, फिर पीसीबी से कमांड लाइन निकल करके आउटपुट यहाँ से आता है ये सिस्टम में, जो कि ये एक लाइन आ रहा है आउटपुट। तो कमांड लाइन वाला जो आता है ना, वो देखिए यहाँ पर जुड़ता है, और यहाँ से एक वायर, ये पहले मोटर का वायर है, मोटर का वायर इसको हम निकाल लेते हैं। मोटर के चार वायर हैं, पांच वायर हैं, एक तो ये अर्थिंग है, और ये चार वायर हैं, लेकिन इसे तीन वायर ही मानते हैं। ये एक कॉमन रनिंग स्टार्टिंग है ये, लेकिन अंदर ही मोटर के अंदर ही ज्वाइंट किया गया है ये दो वायर, और ये निकाल करके कैपेसिटर में दिया गया है। अब यहाँ पर एक न्यूट्रल, एक लाइन सप्लाई यहाँ पर दिया गया है, जो कि यहाँ पर एक न्यूट्रल और एक लाइन, जो कमांड लाइन आता है ना, वो लाइन सप्लाई और एक न्यूट्रल यहाँ पर दिया जा दिया गया है। तो ये सीधा मोटर को ऑन करता है, मोटर और कंप्रेसर एक साथ में स्टार्ट होता है। अब बात करते हैं कि मोटर का तो सिंपल सा वायर होता है, दो वायर कैपेसिटर में लगते हैं, एक एक लाइन, एक सब, एक लाइन, ये जो एक लाइन सप्लाई है ना, वहाँ पर एक जुड़ा हुआ है, ये जो रनिंग रनिंग वाला पॉइंट होता है, और स्टार्टिंग अलग है इसका, और एक मेन सप्लाई है यहाँ पे। तो मोटर का वायर वैसे ही होता है, तीन वायर जो होता है ना, तीन वायर निकालें, बाहर साट करें कैपेसिटर के साथ, या तो अंदर मोटर के अंदर ही साट कर दें, वो तो बात अलग, वो तो बात कहीं से भी साट कर सकते हैं। बात करते हैं कंप्रेसर की। कंप्रेसर में एक रनिंग स्टार्टिंग कॉमन होता है। तो रनिंग स्टार्टिंग कॉमन जो होता है, इसकी सप्लाई कैसे की जाती है? तो यहाँ पर एक न्यूट्रल है और यहाँ पर एक लाइन है। तो जो लाइन सप्लाई है ना, वो सीधा कंप्रेसर के कॉमन पे जाता है, जो कि कमांड लाइन जिसे कहते हैं। और एक न्यूट्रल सप्लाई है, न्यूट्रल सप्लाई।